नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे UP SI DAROGA BHARTI 2021 की, कि लिखित परीक्षा कंटिन्यू है और इसकी कट ऑफ के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे कि आपके कितने नंबर हों, आ, कितने आपने क्वेश्चन सही किए हों जिससे आपको आ, का सिलेक्शन हो जाए। तो उसी पर हम बात करेंगे। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी इतने नंबर से कम अगर आपके आते हैं तो आपके लिए चांस लगभग नहीं रहेंगे। तो इन्हीं मुद्दों पर हम बात करेंगे क्योंकि ये परीक्षा जो है शिफ्ट वाइज से कंडक्ट हो रही है। और एक चीज़ होती है इन इस तरीके की परीक्षाओं में कि ये इस आपको हार्ड की तरफ ले जाता है, यानी जो पहले पेपर आपका इजी आता है और फिर ये हार्ड हो जाता है। लगातार शिफ्ट में जब बढ़ता है तो ये कठिनाई के स्तर तक चला जाता है। तो जो पहले शिफ्ट में आपने पेपर देखा होगा वो काफ़ी ज़्यादा आसान होगा, यानी वो आसान आपको मिलेगा। और उसके बाद का जैसे जैसे पेपर बढ़ता जाएगा, अगले डेट्स में अगली चीज़ों में जाता जाएगा, वैसे ही वो उसी स्तर पे वो कठिन होता चला जाता है। तो ये तरीका होता है पेपर सेट करने वालों का। तो ये जैसे जैसे हम आगे के पेपर्स और शिफ्ट्स को देखते जाएंगे वैसे एक कठिन होगा, लेकिन अभी जो आया था पहली शिफ्ट में उससे इजी पेपर नहीं होगा। तो यहाँ पर ज़्यादातर लोगों ने, जो बच्चों ने लिया है, दिया है एग्ज़ाम, उन्होंने जीके जो जीएस थी उस पर जो है टिप्पणी की है, यानी जो आपकी जीएस है उस पे उसका पेपर जो है वो टफ पेपर कहा गया। उसमें थोड़ा सा उलझने वाली चीज़ें थी, वो थोड़ा सा मेरिट को नीचे लेकर आने की कोशिश करेगा। बाकी पेपर ऑन एन एवरेज था और वो उसी हिसाब से आप, आप मान सकते हैं कि हार्ड की तरफ जाएगा। तो ये एक तरीके से जब फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी तो एक तरीके से नॉर्मलाइजेशन के साथ साथ पूरा शिफ्ट वाइज कंडक्ट करा जाएगा। फिर उसके बाद कट ऑफ आएगा कि कितने लोग सेलेक्ट हुए, किसी के बढ़ेंगे किसी के घटेंगे, इस तरीके से पूरा पैटर्न शिफ्ट वाइज बनेगा। तो वो एक साथ नॉर्मलाइज होके आएगा। तो ये तरीका होगा। तो ऐसा नहीं है कि अभी जो हम कट ऑफ आपको देंगे उसमें आपको लगेगा कि पहली शिफ्ट वाले ही तो इतने पाई जाएंगे, तो ऐसा नहीं है कि फर्स्ट शिफ्ट वाले जो लोग होंगे वो ऐसा नहीं है कि वो पा जाएंगे और बाकी सब लोग रह जाएंगे, उनके कठिन पेपर हैं तो नीचे आ जाएंगे, तो ऐसा नहीं होगा। वो एक नॉर्मलाइजेशन के तरीके से जिसके ज़्यादा मार्क्स आएंगे उसका टॉपर ज़्यादा जाएगा तो उसका कम हो जाएगा और वो टॉपर्स के करीब वाले होंगे। अगर किसी का टॉपर्स कम जाएगा और उसके मार्क्स कम आए हैं तो वो भी उसी लाइन में जाके खड़ा हो जाएगा। तो यहाँ टोटल ऑन एन एवरेज की अगर हम बात करेंगे तो जो आपका आएगा वो आप मान के चलिए जनरल का जो हम आंकड़ा आपको देंगे, क्योंकि 160 क्वेश्चंस आपके पास हैं, 40 40 क्वेश्चंस आपको मिले हैं सारे सेक्शंस में, 40 रीजनिंग में, 40 जीएस में, इस तरीके से 40 हिंदी में, तो इस तरीके से ये टोटल आपके 160 क्वेश्चंस बनते हैं। तो इसी के हिसाब से अगर आप हम जनरल की बात करते हैं तो जो जनरल का कैंडिडेट होगा उसे आपके क्वेश्चन जो किसी भी तरीके से, चाहे उसने तुक्का मारा हो, चाहे वो आ, किसी भी तरीके से उसने किया हो, अपनी मेहनत से किया हो, अगर उसके 120 प्लस हैं तो वो सेफ जोन में है। ये 120 प्लस अगर उसने सही किए हैं तो वो प्लस सेफ जोन में है, उसे अब कोई बाहर नहीं करेगा। किसी भी शिफ्ट की बात करें, ये लगभग अप्रॉक्सीमेटली उतना जाएगा। फिर उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी आपका रहेगा वन जो है 117 प्लस रहेगा, तब जाके वो सेफ जोन में रहेगा। तो ये कट ऑफ इन दोनों कैटेगरी का हमने यहाँ पर क्लियर किया है। अब हम देखेंगे आ, उसका आपका ईडब्ल्यूएस का और बाकी चीज़ों का। तो ईडब्ल्यूएस का अगर हम बात कर लेते हैं तो ईडब्ल्यूएस में आप पाएंगे 115 प्लस में रहेगा, ये इतना कट ऑफ रहेगा। इसी तरीके से अगर हम एससी की बात कर लेते हैं तो ये 108 के आसपास रहने वाला है, 108 के आसपास रहेगा। और ये जो एसटी कैंडिडेट हैं ये आपके 100 के आसपास प्लस में अगर आपका स्कोर रहेगा तो ये सेफ जोन में रहेंगे। तो ये तरीके का जो है एक शेड्यूल हमने आपको देने की कोशिश की है। आप इसी के लगभग आसपास रहेगा, एक दो जो है ऊपर नीचे हो सकता है, ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा ना ज़्यादा ऊपर जाएगा। तो ये ऑन एन एवरेज है। इसी तरीके से एक्सपेक्टेड कट ऑफ आप मान के चलते हैं और ये इसी के आसपास रहेगा। अगर आपको ये कट ऑफ आपको लगता है कि जेन्युइन है आपके आसपास, ये क्योंकि काफ़ी लोगों से बातचीत करने के बाद डिसाइड किया गया है, एनालिसिस किया गया है, तो वो इसी आधार पर ये कट ऑफ बनता है। तो ये आप देखिएगा, आपको अगर लगता है आपने पेपर दिया है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहता है कि इसी के आसपास कट ऑफ रहेगा, तो आप इसे शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। बाकी जैसे जैसे पेपर बढ़ता जाएगा, ये तो 12 नवंबर की बात हम कर रहे हैं और आगे 13, 14, 15, तो इस तरीके से आगे जैसे जैसे चीज़ें हम बढ़ती जाएंगी वो अपने आप क्लियर होता चला जाएगा। तो मिलते हैं अगले कट ऑफ के साथ, अगले किसी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।